Ravindra Jadeja का एक जो ट्वीट है वो सबको हिला डाला है। Ravindra Jadeja ने एक ट्वीट किया है, karma will get back at you sooner or later it surely will. जी हाँ, Ravindra Jadeja ने लिखा है कि कर्म जो है वो आपको निश्चित रूप पे वापस मिलेगा, जरूर मिलेगा, जल्दी मिलेगा। ये जो ट्वीट है ये Ravindra Jadeja ने ट्वीट किया है और डेफिनेटली लिखा हुआ है। उसके बाद काफ़ी सारे खबर बन रहे हैं इस मुद्दा पे, काफ़ी ज़्यादा खबर बन रहा है। खबर क्या है चलिए आप लोग को बताते हैं। मुकाबला जो था वो दिल्ली कैपिटल्स और चेन्नई सुपर किंग के बीच में था, जिसमें से मैच तो चेन्नई सुपर किंग जीत गई। वहीं गेंदबाजी करने के लिए Ravindra Jadeja आते हैं। Ravindra Jadeja चार ओवर में पचास रन से भी ज़्यादा रन देते हैं। उसके बाद महेंद्र सिंह धोनी और Ravindra Jadeja में बातचीत होती है। उसके बाद जब मैच खत्म हो जाता है, मुकाबला जब खत्म हो जाता है, उसके बाद भी महेंद्र सिंह धोनी और Ravindra Jadeja बात करते हुए नजर आते हैं। लंबे समय तक दोनों बात करते हैं और बताया जा रहा है कि ये जो ट्वीट है महेंद्र सिंह धोनी को लेकर के Ravindra Jadeja ने किया है। जी हाँ, ऐसी खबर फैल रही है, लेकिन महेंद्र सिंह धोनी और Ravindra Jadeja काफ़ी अच्छे मित्र हैं और महेंद्र सिंह धोनी ने Ravindra Jadeja को काफ़ी कुछ सिखाया, ये खुद Ravindra Jadeja कहते हैं। और वहीं Ravindra Jadeja ने कुछ दिन पहले कहा भी था, माइक पे कहा था Ravindra Jadeja ने कि जब मैं पहले बल्लेबाजी करने आता हूं तो लोग जी हम मेरी आउट होने का कामना करते हैं, लोग मनाते हैं कि मैं जल्दी आउट हो जाऊं ताकि माही भाई आए, और जब मैं नीचे बल्लेबाजी करने के लिए आता हूं तो लोग धोनी धोनी चिल्लाते हैं। इस प्रकार से Ravindra Jadeja ने कहा था। और हमेशा से Ravindra Jadeja महेंद्र सिंह धोनी के एक अच्छे फैन रहे, एक अच्छे मित्र हैं। वहीं Ravindra Jadeja को महेंद्र सिंह धोनी ने दो हज़ार बाईस में चेन्नई सुपर किंग की कमान कप्तानी भी सौंप दी थी, लेकिन चेन्नई सुपर किंग का जो शुरुआत था उतना अच्छा रहा नहीं था। उसके बाद Ravindra Jadeja ने वापस महेंद्र सिंह धोनी को कप्तानी सौंप दी थी, लेकिन महेंद्र सिंह धोनी ने हमेशा जडेजा की मदद किया, जडेजा को आगे लाने की कोशिश की है। लेकिन लोग इस चीज़ को निशाना साध रहे हैं कि Ravindra Jadeja ने महेंद्र सिंह धोनी के लिए ट्वीट किया है, लेकिन ऐसा नहीं है कि महेंद्र सिंह धोनी के लिए Ravindra Jadeja कुछ ऐसा ट्वीट करे। जी हाँ, क्योंकि महेंद्र सिंह धोनी और Ravindra Jadeja में काफ़ी अच्छी मित्रता है, दोनों एक दूसरे को समझते हैं और धोनी सीनियर प्लेयर हैं तो हमेशा Ravindra Jadeja को काफ़ी कुछ सिखाते हैं। लेकिन दोनों में लास्ट तक बात होते हुए काफ़ी सारी तस्वीरें वायरल हो रही है। वहीं जो मुंबई इंडियंस के फैन हैं वो कह रहे हैं कि आप मुंबई इंडियंस में आ जाइए, रोहित शर्मा आपको एक अच्छा, अच्छा योगदान देंगे, एक अच्छा मुख्य भूमिका आपको निभाने का मौका देंगे। वहीं रॉयल चैलेंजर आरसीबी के फैन कह रहे हैं कि आप आरसीबी में आ जाइए, आरसीबी फ्रेंचाइजी आपकी सम्मान करेगी और रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु की तरफ से आप एक अच्छी भूमिका निभा सकते हैं। जी हाँ, मुंबई इंडियंस और रॉयल चैलेंजर के बेंगलुरु के जितने भी फैंस हैं, कोई चाह रहे हैं कि Ravindra Jadeja मुंबई इंडियंस में आ जाए, वहीं रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु के जो फैन है वो चाह रहे हैं कि Ravindra Jadeja रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु में शामिल हो जाए। लेकिन ये जो ट्वीट Ravindra Jadeja ने किस लिए किया है ये अभी तक वापस नहीं खुला है और इसका खुलासा हुआ नहीं है कि आखिरकार Ravindra Jadeja ने ये जो ट्वीट है वो किसके लिए किया है। लेकिन वहीं महेंद्र सिंह धोनी और Ravindra Jadeja के जो फैन हैं वो कह रहे हैं कि महेंद्र सिंह धोनी और Ravindra Jadeja में कभी भी कोई भी कंट्रोवर्सी नहीं हो सकता है, इसीलिए इस प्रकार की कोई भी खबरें नहीं फैलाई जानी चाहिए। और इसमें काफ़ी सारे रीट्वीट हो चुके हैं, काफ़ी सारे रीट्वीट हो चुके हैं, यहाँ तक कि Ravindra Jadeja की पत्नी ने भी इसमें रीट्वीट किया है और बहुत सारे लोग रीट्वीट कर रहे हैं इसको। लेकिन ये जो मुद्दा है क्या है अभी समझ में नहीं आया पूरी तरह से, और जब तक ये मुद्दा पूरी तरह से समझ में नहीं आता है तब तक इसके बारे में चर्चा नहीं किया जा सकता है। तो आज की वीडियो में बस इतना है। आप लोग जरूर कमेंट करके बताएं कि आखिरकार Ravindra Jadeja ने ऐसा ट्वीट क्यों किया है। फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो को लेकर के, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।